दोस्तों इस वर्ष का जो पद्मपुरस का रवितरन समारो था उसे देखकर शाइद है ऐसा कोई होगा जिसका रिदे भावक ना होगा हो हाला कि उन्हेंसे दो नाम हैसे भी थे जिनकी सोचल मीडिया पर काफी आलोचना हो रही है हो सके तो उनके बारे में वीडियो के आंत में बात करेंगे कि उन्हें आखिर क्यो दिया गए यह पद्मपुरसकार पर उन दो नामों को छोड़कर अन्ने जिने भी इस वर्ष पद् जी हो जिन्होंने अनपड होते वे भी स्कूल बनवाया या तुलसी गावडा जी हो जिने वनस्पतियों के बारे में अथा ग्यान है जो नंगे पाओ अपने पारमपारिक वेजबुशा में राश्च्रपदीजी से पुरसकार लेने के लिए आई थी या विमन्स होकितीम क कप्तान रानी रामपाल जी हो जो बहुत ही अधिक अत्यतिक गरिब परिवार से आती है जिनके पीता हाथ गाड़ी खीचते थे काट पूलर थे अब देखे दोस्तों मैं आपर सभी के नाम तो नहीं ले पाऊंगा पर ऐसे जमीन से जुड़े हुए महान विक्तिमत्तों को जो पुरसकार मिलता है न तो उससे जिने पुरसकार मिला है उनकी नहीं उल्टा उस पुरसकार की शोभा बढ़ जाती है उस पुरसकार की महिमा बढ़ जाती है वो पुरसकार अमुल्य हो जाता है और इससे हम अमारी आने वाले जो जनरेशन से उनके सामने कुछ आदर्श प्रस्तापित करते हैं, हम उन्हें ये सिखाते हैं कि कैसे हमारे समाज के भुजर्गों ने बहुती गरिब परिवार में जन्ग लेकर भी जिनके पास कोई सुक्सुविदाय नहीं थी कोई साधन संपत्ती नहीं थी पर फिर भी कैसे इन कठिन परिस्तितियों के बीच में भी उनने कैसे समाज की सेवा की, कैसे पर्यावरन की सेवा की कैसे देश की सेवा की, ये उच्च आदर्श हम हमारी आने वाली जनरेशन के सामने प्रस्तापित करते हैं पर जब अयोग के लोगों को पुरस्कार दिये जाते हैं जैसे कि कुछ तताकतित पर्यावरणवादी जो अपना अपने पर्यावरण का प्रेम बस सोचल मीडिया पर दिखाते हैं ट्विट्स करके पोस्ट करके जिनका समाज की सिवा में समाज में समतेश की सिवा में कोई भ जो वोक लिबरल्स होते हैं उन्हें जब पुरसकार दिये जाते हैं तो इससे हम हमारी आने वाली जनरेशन के सामदे बहुत बढ़ा गलत आदर्श प्रस्तापित करते हैं और इसी कारण से अभी हम यह जो पदम पुरसकारों में बदलाव देख रहे हैं यह बहुत बहुत मा श्रीमती भूरी बाई चित्रकला श्रीमती रंगममाल उर्फ पबममाल क्रिशी श्री श्री विश्वेश तीर्थ स्वामी जी मरनोप्रांत अध्यात्म उनके उत्रा दिकारी श्री श्री विश्वेश प्रसना तीर्थ स्वामी जी श्रीमती पूर्णमासी जानी कला लोग गाएं श्री नंदा पुरुष्टी समाज सेवा उत्सव चरनदास लुक नुर्थे और मैंने इस वर्ष पुरुसकार वितरन समारों के जितने भी दृष्चे देखे उन में से जिस दृष्चे ने मुझे सरवा थी सबसे ज्यादा भाव किया वो दृष्चे था माता मंजम्मा जोगाती जी का जब वे राश्ट्रपती जी से पुरुसकार ले लेने के लिए आई तो वो वीडियो जब मैंने देखा ना अपने आप ही मेरी आखे नम हो गई थी मैं उस आनुभाव को बताने सकता एकदम से एकदम ही मेरा रिदय एक तरफ प्रसंदता भी हो रही थी और एक तरफ भाव भी हो रहा था मैं जिस आत्मविश्वास के साथ जिस स्वाबिमान के साथ वे पुरसकार लेने के लिए उनके चेहरे पर जो प्रसंदता धीना उसे देखकर मैं ही क्या चाहे कोई भी हो वो भावग हो जाएगा पत्थर भी पिघल जाए इस प्रकार का वो द्रिश्य था माता बीब बंजमा जोगती कला लोपन रिटिया उन्होंने आते ही राश्ट्रपती जी की नजर उतारी अपने साड़ी के पल्लू से मतलब आप कल बना कर सकते हैं माता मंजमा जोगती जी जो एक बहुती प्राचीन जोगमा परमपरालुककला की लोग नर्तिका है और आज करनड़का जनपत अकैडेमी की वे किंदर समात से आने वाली पहली अध्यक्षा है ऐसी माता मंजमा जोगती जी वे पुरस्कार लेने के लिए और उन्होंने सर्व प्रतम राश्ट्रपती जी की नजर उतारी हमारी सनातन संस्कृती की जो सहचता है, सरता है उसे देखकर सच में किसी का भी रिदेभावग हो जाए किसी की भी आखों में पानी आ जाए मुझे तो वो सीन देखकर एकदम से मेरी दादी मेरी नानी की याद आ गई वे भी इसी प्रकार से अपने साड़ी के पल्लू से कई पार नजर उतारती थी और क्यों मेरी दादी नानी नहीं आज भी अगर आप भारत के गाओं में जाएंगे न तो वहाँ जो महिलाएं हैं जो दादी नानी आदी है वे इसी प्रकार से साड़ी के पल्लू से नजर उतारती है आजकल के जो वोक, लिबरल्स है, स्टेंड़ अप कॉमेडियन्स है वे इसका मज़ा कोड़ाते हैं उनको मज़ा आता है इस देश के गरीब मासूम जो परिवार है, जो गाओं में रहने वाले भोले भाले जो लोग है उनके आत्मसम्मान को पैरोतले रौन्त कर हमारे देश के लिबरल्स को वोक, आपने आपको जो वोक मानते हैं ऐसे स्टेंडप कोमेडियन साधी उन्हें मज़ा आता है, इस देश के मासूम भोले भाले लोगों के आत्मसम्मान को रौन्त कर पैरोतले पर उन लोगों की जो परंपरा है, हमारे जो संस्कृती है, मुझे तो उस पर बहुत बहुत गर्व होता है और देखे न वे जब राश्टरपती जी की नजर उतार रही थी, वो दुरुष्य ऐसा है जो आज से कई दश्यकों बाद भी जी से याद रखा जाएगा मातामंजम्मा जोगाती जी एक बहुती प्राचीन जोगम्मा लोककला परंपरा की लोक नर्तिका है और आज करणाट का जन्पत अकेडेमी की वे किंदर समाथ से आने वाली पहली अध्यक्षा है मैंने जब उनकी वो लोककला के इंदरित्य भी कुछ देखे यूटूब पर तो सबसे पहले तो मुझे अपनी हमारे महाराश्टर में जागरण की जो परंपरा है भगवन खंडोपाजी की उपासना आराध्ना के लिए जो वागया मुरणी के द्वारा जो जागरण की उपासना की जाती है जो एक लोककला भी है एक प्रकार से जागरण की महाराश्टर में तो एकदम से मुझे उसकी याद आ कि म्यूजिक भी विल्कुल वैसा ही था जो पारंपारीक वाध्य है वे भी मुझे वही दिखाई दिये उस पर मैंने पूरा एक अलग से वीडियो भी बनाये हुआ है और इस प्राची लोककला में भी जो मुरली होती है विजातर स्त्री होती है पर कई बार पूरुष भी स्त्री के कपड़े पहनते हैं आजकला आपने देखा होगा जो कथी तरुप से बोक, लिबरल्स, लग्ट की राइट्स की बात करते हैं बड़े जेंडर नूटरलिटी वगरा की बाते करते हैं इसमें जेंडर नूटरलिटी के लिए पूरुष स्त्री के कपड़े वगरा पहनते हैं प्रॉस्ट रेसिंग उसको कहा जाता है एक बिटेन के एक स्कूल में भी अभी हाली में हमने देखा कि लड़कों को जबरदस्ती स्कूर्ट मीनी स्कूर्ट पहन कर आने के स्कूल में कहा गया था तो ये जो कथी तरुप से बस बाहरी दिखावई के लिए जेंडर नूटर हुआ था उसमें भी पुरुष्ट थे उन्होंने ही स्त्री के कपड़े पहन थे उन्हें मुरली कहा जाता है और उनका बहुत सम्मान किया जता है सभी आकर उनके पाउँ छूते हैं तो यह कोई बहुत नई बात बड़ा हवा हमारे संस्कृति में कभी भी रहा ही नहीं है इन बातों का पर घिन वो इस देश के कल्चर के बारे में कभी पथाहि नहीं है बस कुछ वेस्टें इतिहास पढ़ लिया कुछ वेस्टन कुछ दो चार ऐसे टर्म सीख जाते हैं, बाते सीख जाते हैं, और उसी के उसर उनका mindset बन जाता है, और बस अपने देश को गालिया देना, परंपराओं के नाम से छाती कूटना, तथा कतित independence की बाते करना, system के नाम से छाती कूटना, समाज के नाम से छाती कूटना, parents के नाम से छाती कूटना, family के नाम से पस यही करना उन्हें आता है, और इससे भी ज़्यादा आश्यरी की बात अब देखी दोस्तों, ऐसे जो वोक, लिबरल साधी होते हैं, जो कतित रूप से LGBTQ rights की वगएरा बाते करते रहते हैं, मैंने नहीं देखा कि उनमें से 5% लोगों ने भी माता मंजम्मा जोगाती जी के स सम्मान में कोई articles लिके हो, उनके सम्मान में कोई बड़े-बड़े post लिके हो, या उनके सम्मान में कोई trend वगएरा चलाया हो, मतलब मैं कई सारे से Facebook pages वगएरा और लोगों को बीच-बीच में उनको देखता रहता हूं, जो कतित रूप से gender neutrality की बाते करते रहते हैं, जहां लोग अकला के बारे में, उनकी परंपरा के बारे में, उनकी कला के बारे में, उनकी लोग अंदृत्य के बारे में, लोग अकला के बारे में कोई अभ्यास किया हो, या उसका अभ्यास करके, कोई study करके, कोई लेक लिके हो, articles लिके हो, मातामन जम्मा जोगातीजी के सम्मान में कुछ बाते उन्हों लिखी हो यह मैंने नहीं देखा हाँ यह मैं हमेशा देखता रहता हूं कि रेंबो ओवर सैफ्रान भगवा के विरुद्ध जहर उबलने वाले उनके पोस्ट फ्लैक्स वगरा मैं देखता रहता हूं उस पर मैंने पूरा अलग से वीडियो दो अच्छे देखना और मैंने जितना इससे देखा है न यह कथित रूप से जो वोग लिबरल्स ऐसी एलगीबिट की राइट्स की बाते करते हैं फिर किंदर समाज को बस एक ढाल की रूप में यूज करते हैं बस सामने रखते हैं किंदर समाज को लोगों को जनता को भाउग करने के लिए पर इसके पीछे उनका एजेंडा कुछ और ही होता है उनका मुख के एजेंडा जितना मैंने देखा है उनका मुख के एजेंडा होता है सेक्शुल लिबरेशन को प्रमोट करना एक सो कॉल्ड वो मॉडरन लाइफस्टाइल को प्रमोट करना जिसमें फिर बाय प्रियूड की फिल्म में वेप सिर्स हाली में आई हुई अगर आप देखेंगे तो उसमें थ्री सम फोर सम और ग्रूप सैक्स और पता नहीं क्या-क्या किन-किन बातों को वो लोग प्रमोट कर रहे हैं और हमारे देश के लिबरल्स वोक उसी उनी बातों को अंदे होकर फॉ तो उनका मुख एजेंडा ये होता है सैक्सिल लिबरेशन को प्रमोट करना और इसके लिए बस वे किंदर समाज को एक ढाल के रुप में यूज करते हैं पर सच में जब उन्हें इस प्रकार के सम्मान मिलता है तो उनके बारे में उनकी लोक कला के बारे में भारत की के बारे में कोई स्टडी उन्हें किया हो, कोई अभ्यास किया हो, उनके उत्थान के लिए उन्हें कोई कार्य किया हो, ये हम नहीं देखते हैं तो ऐसे वोक और लिबरल से भी मैं आपर यही कहना चाहता हूं कि प्लीज, आप अपनी कालपनिक दुनिया से बाहर निकलिए और इस देश को समझिए, इस देश के सभ्यता को समझिए, संस्कृति को समझिए, यहां की परंपराओं को समझिए, इस जो इतनी महान भारत भूमी पर आपको जन्व मिला है, उसके महत्व को आप समझिए, अब दोस्तों कई लोगों के मन में ये प्रशन उठ रहा है कि कर विक्तिमत्वों को पुरसकार दिये हैं, उनके सामने हमारा योगदान क्या है समाज में, हमने क्या किया है, कुछ गटिया सी फिल्में बनाने के अलवा, जो फिल्में समाज को कोई भी अच्छा संदेश तो किसी भी तरीके से देती नहीं है, ऐसे कुछ उटपटांग सी फिल आता, आप इस विशे के बारे में क्या सोचते हैं, प्लीज मुझे अपने जे कमेंट में आवश्य बताईए, यह वीडियो देखने के लिए आप सभी में तुरों का बहुत बहुत धने बाद, जैश्री राम, वंदे मातरम